जेहिन दोस्तों स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टोपिक के साथ प्रिंट्स आज का वीडियो वर्ल्ड अफेल्चरों की और से वीडियो का टाइटल है इंडिया वील है 100 यह अच्छी बात है पूरा देश रिच हो जाएगा तो बहुत ही बढ़िया बात है हमारे देश के लिए और 27 तक कहा है तो ज्यादा टाइम तो है नहीं और 24 स्टार्ट हो शुका है और तीन साल है तो क्या तीन साल में इतना हां लेकिन हो सकत जिस स्पीड से हम चल रहे है कि या यदि वह स्पीड कंटीनीव रही या तो फिर 20 में कोई रुकावट नहीं आई जैसे कि महामारी आ गई थी इसमें कोरोना जैसी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो इंडिया को कोई नहीं रोक सकता है अधरवाइस तो बहुत हैं करीबन 149 क्रोड आबादी है कुछे साब ब बिल्कुल दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं वीडियो जो है वो वर्ल्ड अफेर सेनल की और से मिश्टर प्रशान दवन जी का आशा करेंगे पसंद जरूर आएगा हर बार की तरह भी तो इस बार भी सपोर्ट आपका चाहिए इस बार भी सपोर्ट दिखा दीजे आपने ऐसे आर्टिकल्स देखे होंगे हर जगा जहां पर लिखा हुआ है के हंड्रेड मिलियन दो हजार सताइस मतलब के तीन साल के अंदर अंदर भारत में जो एफ्लुएंड लोग हैं इनकी संख्या हंड्रेड मिलियन होने वाली है मतलब इंडियन आपके लीजे दस करो एक बहुती बड़ी आबादी होती है देखे लगातार इससे रिलेटेड आर्टिकल्स रिपोर्ट इसलिए पबलिश हो रही है क्योंकि दुनिया में गिंती के 14 से लेकर 15 ही देश होंगे जिनकी टोटल आबादी ही ना 10 करोड या 10 करोड से उपर हो अब आप इमेजन करिए भारत में तो 10 करोड एफ्लुएंट लोग रहने वाले हैं जो कल को परचेजिंग कर सकती हैं जो कल को आइफोन या फिर एक मेंगी घड़ी या फिर कुछ एक्सपेंसिव रेंड कर सकती हैं तो इंडिया की जो मिडल क्लास है ना ये लगातार और जादा अमीर होती जारी है ये बात रिसेंटली गोल्ड मैं सैक्स की एक रिपोर्ट में कही गई है ना सबसे पहले तो ना मैं आपको बता दू गोल्ड मैं सैक्स है क्या उसके बाद आपको बताऊंगा इनकी रिपोर्ट में क्या बाते लिखी हैं और इन्होंने अचानक से उठकर एक दिन ये बात क् fluent people in India, ये बात ये क्यों कह रहे हैं, इसके पीछे इनका reason क्या है, motive क्या है, अब Goldman Sachs एक investment bank है, investment bank क्या करता है, कि जो अमीर लोग है, जिनको समझ नहीं आता कि अपनी संपत्ती का क्या करें, कहां पर पैसा लगाए, पैसा है तो बहुत सारा, मगर कैसे ensure करें कि ये पैसा करना होगा, कि जी JP Morgan की report आई है, JP Morgan ये कह रहे हैं, इडिया के वारे में, तो JP Morgan नंबर वन पे है, सबसे ज़्यादा पैसा इनके पास निवेश करने के लिए, और नंबर दो पे है Goldman Sachs, और मैं आपको ये बता दू, दुनिया भर की जो countries हैं, इनके President, Prime Ministers, JP Morgan और Goldman Sachs को बहु ज़्यादा प्राइटी देते हैं, क्योंकि इनके हाथ में अमीरों का पैसा है, जहां मर जी ये निवेश करना चाहें कर सकते हैं, अचली मैं पैसा नहीं है कि जहां मर जी के मतलब पाकिस्तान शलंका में डाल दिया, ऐसा भी नहीं, accountability भी होती है, मगर इनके पास option होती है, क तो आप समझ सकते हैं, दुनिया भर की countries ना कोशिश करती हैं, कि ये investment banks हमारे देश में पैसा लगा दे, अब Goldman Sachs ना पिछले कुछ सालों में लगाता और खुल के दुनिया को बदाता आया है, कि हम इंडिया को लेकर bullish है, bullish मतलब कि हमारा मानना है कि भारत की economy है, भारत की stock market है, ये आगे खूब दोड़ेगी, यहाँ पर खूब पैसा बनेगा, और हम यहाँ पे पैसा निवेश करके इनके साथ पैसा ग्रो करना चाहते हैं अपना, तो Goldman Sachs ने एक list निकाली उन companies की जो इनके हिसाब से आने वाले time में अच्छे stock market में returns देने वाले हैं, now again मैं अपने परस्पेक्टिव से अगरा मुझसे पूछे, मैं ना Goldman Sachs से agree करता हूँ, ना disagree करता हूँ, के ये कंपनिया ठीक है, ये गलत है, मैं simply आपको knowledge परस्पेक्टिव से बता रहा हूँ, के Goldman Sachs ने ये कहा, के इंडिया में ना धीरे-धीरे middle class strong गो रही है, लोगों के पास पैसा आ जीद लो ये Goldman Sachs का सुझाव है, अब यहां पर आप देख पाओगे, ये सब सेक्टर है, जहां पर Goldman Sachs वानता है, के इंडिया अभी के लिए यहां पर कम खर्चता था, इंडियान्स ओवर ओल यहां पर कम पैसा खर्चते थे, अब ट्रावल, ट्रावलिंग बें इंडियान कैसे लोग हैं, तो make my trip और inter globe type की जो companies हैं, उनको ये recommend कर रहे हैं, फिर leisure के लिए कह रहे हैं कि ये Indian hotels, lemon tree और healthcare, Apollo वगरा, ये सारी companies हैं, इनको Goldman Sachs कह रहा है, कि इनके हिसाप से, इनकी study के हिसाप से, ये सारे share आने वाले long term में, ये long term की बाते करते हैं, जैसे मैं आपको बता है था, यहाँ पर इनके जो customer है, ये काफी wealthy लोग आते हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर दो महीने के लिए बता दो के पैसे double करने हैं, या फिर तीन महीने में stock भगा दो, ऐसा यहाँ पर काम नहीं होता, usually long term investment के हिसाप से लोग काम करते हैं, तो इस case में premium two wheelers, premium fashion, premium उस सब मे ये कह रहे हैं, कि अब इंडिया में एक ऐसी आबादी खड़ी होने वाली है, जो इस सब में पैसा खर्चेगी, और अभी के लिए मैं आपको बताऊ ना, as of now, अगर हम 2022 का data देखें, तो भारत की सिर्फ 4.1 आबादी है, मतलब रफली आबान के जलीजे, हम यहाँ पर 6 करो हो सकते हैं, कई लोग कह सकते हैं, कि साल के 8,20,000 अमीर तो नहीं होता, मिडल क्लास होता है, कि ठीक है जी आप, मतलब अच्छा खाजा खाना पीना खालों के बागी, ट्रावल लेंग, यूरोप में घूमना वगरा, वो इतने अमाउन से तो नहीं होता, वो डिपेंड करता इन दा फ्यूचर परचेस करने वाले हैं, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, अभी के लिए इनका नंबर 6 करोड है, 2027 तक ये जो नंबर है, 6 करोड से 10 करोड होने वाला है, तो एक बड़ी परसंटेज है, पैसा खरजेगी, और साथी साथ ये भी होगा, कि इस प हारत की, हम लोग ग्रोग कर रहे हैं, मगर अभी भी एक बहुती बड़ी पॉपुलेशन है हमारी, जिनने हमें एक एसे लेवल पे ले के आना है, कि at least साल के 2-3 लाग रुपे तो वो कमाए, तो उसमें टाइम लगेगा, वो पर्चेसिंग पावर बिल्ड करने में टाइम मगर गोल्ड मैं सैक्स मानता है कि एक बार ये जो नमबर है ना, 6 करोड से 10 करोड हो गया, तो इंडिया एक कंजम्शन सूपर पावर बन जाएगा, यहां पे खबत इतनी होगी कि बहुत से लोग निवेश करना चाहेंगे यहां पे, और ये जो ऑपर्चुनिटी है ना इं दुनिया मिना गिंती के 15 देश है, जिनकी अबादी 10 करोड से उपर है, 15 नमबर पर वियत नाम है, बिलकुल इनकी अबादी 10 करोड ही आपको मिलेगी, बाकी नीचे जाओ जर्मनी की 8 करोड अबादी, फ्रांस की 6 करोड अबादी, आप इमाजन कर सकते हैं, जितने तो हमा आप अगर देखो न, तो कौन सा देश है यहाँ पर, कितने कंट्रीज आपको मिलेंगे, जहां पर इतने सारे लोग हैं, जो परचेस करने को तयार है, चाइना आप क्या सकते हैं, मगर चाइना की मार्केट देखिए, बहुत जादा क्लोज्ट है, इनके खुद के बहुत सा इंडोनीसिया एक अच्छी ओप्शन हो सकती है, मगर जितने एफ्लुएंट लोग इंडिया में होंगे होते, इंडोनीसिया में नहीं होने वाले, पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट बंडे की तरफ जा रहा है, नाइजिरिया में भी सिचुएशन खराब है, ब्राजियल में उतनी अबादी नहीं है, बांगला देश में भी नंबर्स आपको ऐसे नहीं मिलेंगे, रशिया देखिये जिरे जिरे प्रोग्रेस कर रहा है, मगर प्रॉब्लम यहाँ पर यह अबादी कम है, सिर्फ 14 करोड की अबादी है, यह अबादी भी लगातार गिर रही है साल दर स तो इंडिया ओवर रॉल कंट्री स्की लिस्ट में अलगी चमकता है, जो यहाँ पर उपर्चुनिटी है, यह किसी भी और देश में अविलेबल नहीं है, और इसलिए गोल्ड मैं सैंक्स यहाँ पर कह रहा है, कि एक गोल्डन मौका है, आने वाले 3-4 साल में इंडिया में खिवेश करो, अच्छा प्रॉफिट सबको मिलेगा, नाव फानली देखिए, बहुत ही इंपॉरेंट क्वेशन है, यह मैं आपसे पूछना चाहूंगा, सिंस लाखों लोग देखेंगे यह वीडियो, हजारों लोग कॉमेंट करेंगे, मैं यहाँ पर जन्वेनली आपसे जाना चाहूंगा, कि जो यह वर्ड है ना, एफ्लुएंट, मतलब के बहुत सारा पैसा होना, क्या यह वर्ड आप यूस करोगे एक ऐसे वक्ती के लिए, जो साल के 10,000 डॉलर कमा रहा है, मतलब के 8,20,000 कमा रहा है, क्या आपके एसाफ से वो आदमी एफ्लुएंट है, या फिर आपका मानना है कि यह जो वर्ड है, यह थोड़ा सा 20,000 डॉलर या फिर 25,000 डॉलर के लिए, रिजर्व होना चाहिए, लिखेगा इसके बारे में, कॉमेंट सेक्शन में, मैं जैनुवनली जानना चाहूंगा, आपका अपिनियन, शेर यूर थोट्स इन दो कॉमेंट स यह जो क्लास है, यह फिलेंट हो सकता है, मेरे हिशाब से 20,000 डॉलर होना भी चाहिए, बिल्कुल, क्योंकि यदि देखो 20,000 डॉलर की अर्निंग, मतलब अल्मोस्ट होने लगए, तो फिर देखो यह सारा है न, इकोनोमिक लिए समझना बहुत मुस्किल है, और बात यह यह प्रोड़के वो परसेश करेंगे, यही बात है, तो मेरे हिशाब से अभी का जो दोर सल रहा है, तो कई वो हमें दिखने को तो मिल रहा है, क्योंकि अब यह नहीं समझ में आ रहा है कि क्या यह सिर्फ रुत्वा करने के लिए परसेशिंग हो रही है, कि मेरे पास पैसा है, वो दिखाने के लिए है, या फिर रियल में लोगों को यह कुछ यूज में है, मतलब नीड है, जैसे कि आइफोन लोग ज्यादा तर हमने मेने इसके पास है, मैंने बहुत चाहिए, जिन लोगों ने लिया है आइफोन, उसको मैंने एक मेरा सिंपल क्वेशन होता है, वो य यह लोग जो जिन्हों बाकी, एक वन परसंट या तू परसंट मैं कह सकता हूं, कि जिन लोगों ने आइफोन लिया है, तो उन लोगों का एक आंसर मिला है, कि घर में फर्स्ट मॉबाइल ही हमने आइफोन लिया था, अब हमें वो आदत हो गई, तो यूस्ट टू है, यह वन परसंट लोगों ने, बाकी जिन्हों मेरे ग्रूप में लिया है आइफोन, सिर्फ और सिर्फ यही रुत्वा और कुछ नहीं, कि मैंने पास आइफोन है, ब्रांड दिखनी चाहिए, ऐसा है, और कुछ नहीं, बाकी हम उसका बेग्राउंड देखे तो पैसा कितना कमात है मंतली, पंद्रह हाजार बीसे जार, ऐसा इंकम है, या कुछ भी करके उन्होंने आइफोन लिया, या तो फिर देखा देखी की वज़े सा आइफोन लिया, ये भी हम देखे लेकिन हाँ, ये जरूर है, कि लोग प्रिमियम प्रोड़क्ट की और अकर्शित हो रहे है, ये मांचे तो कि आपका थोट भी यही रहेगा, कि आप कुछ और ज्यादा कमाना भी चाहते हो, लेकिन कम दिख रहा है, लेकिन अच्छे हो ऐसा थोट हो तो, और मेरे शाप से दोजार सताइस तक हो सकता है, रिजन यही है, रिजन इसलिए मैं बोला, क्योंकि अभी ये जो र माना जा सकता है, लेकिन बाकि तो 2027 पर देखा जाएगा, और ऐसा हो तो बहुत ही अच्छी बात है, बाकि ये जो है ना, सारा का सारा एक बिजनेस की एक बोलते है ये ट्रक्षर है, वो मतलब ये जब गोल्ड में सेक्स, कोई ऐसी पोजिटिव न्यूस डाल दो, तो उसक कमाने बैठे हैं, तो ये सब कुछ समद्ना बहुत, फिर भी में यहां पर क्लियर बोल दू, हम भी ये जो रिव्यू सिर्फ कर रहे हैं, हम आपको कोई सजेशन नहीं दे रहे, आप आपकी रिशर्स के हिशाब से आप सब कुछ करना, ठीक है, ये मैं आपको क्लियर बोल द हम सिर्फ न्यूज पढ़ रहे हैं, हम यहां पर कोई सीज जो है, उसको कनफॉर्म नहीं कर रहे हैं, ताकि वीडियो कैसी लगी दोस्तों, आप हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएगा, फिलाल हम आपसे विदाय लेंगे, मिलेंगे और रखने वीडियो में आपके साथ तिल देल, जैहिन, जैवार!